कैसे हो आप लोग दोस्तों? आप सबको लास्ट वीक मैंने एमएसपी का full lecture start to end एक एक्सपर्ट के माध्यम से आप तक प्रेषित करवाया था। अब समय आ गया है कि आपके लिए कुछ और नया लाते हैं, तो इस बार आपके लिए प्राइमेरा लेके आया हूं। प्राइमेरा स्टार्ट टू एंड मतलब कैसे प्रोजेक्ट उठाना है, कैसे सबमिट करना है, क्या होता है प्राइमेरा, सब कुछ। लेकिन हाँ याद रखो, इसमें पेशेंस की ज़रूरत है, ठीक है। ये जो टिकटॉक वाला हैबिट्स है ना, इसको हटाना पड़ेगा, क्योंकि सीखने के लिए भाई जुझारू होना पड़ता है। तो अगर आप सच में सीखना चाहते हो तो स्टार्ट टू एंड देखना, मन लगा के देखना, क्योंकि इस लेक्चर्स को बनाने के लिए डेफिनेटली बैकएंड में हमें बहुत कुछ स्पेंड करना पड़ता है, तब आपके लिए लेके आता हूँ। आज भी कुछ स्पेंड करके आपके लिए कंप्लीट प्राइमेरा का सीरीज लेके आया हूं। इसको देखिए, देखने के बाद आनंद रेड्डी सर का मोटिवेशन हाई करिए, उनको कमेंट के माध्यम से बताइए कि कैसा लगा आपको सेक्शन, कैसा मतलब ये सेशन लगा। उसके साथ ही साथ आपको प्राइमेरा में कोई स्पेशल टॉपिक्स पढ़ना है तो आप आनंद रेड्डी सर को कमेंट के माध्यम से बता दो ना यार, ठीक है। चलो देखो, मैं ज़्यादा समय नहीं लूंगा, आप बोलोगे सर मुझे एमएसपी का प्राइमेरा का लेक्चर देखना है, जल्दी से देखता हूँ। यस, आप चलिए देखिए प्राइमेरा का लेक्चर। उसके बाद एक एक बच्चे से बस इतनी सी फीस है, क्या पता है, एक छोटी सी फीस है, क्या पता है, बस आपको कमेंट कर देना है। क्या कमेंट करना है, कैसा लगा आपको ये सेशन, तो ये आप कमेंट कर दोगे ना तो मुझे लगेगा कि यार ठीक है, जो भी मेरा खर्च होता है, जो भी मेरा हो रहा है, वो मेरा हो गया, ठीक है, डन हो गया। मेरे लिए बस इतना है, आपका कमेंट, आपका लाइक, that's it. चलो फटाफट देखो कैसा लगा प्राइमेरा का लेक्चर, नीचे कमेंट करना ना भूलना, नहीं तो मैं समझ जाऊंगा बेटा फीस नहीं दिए, गुरु को फीस नहीं दिए, बहुत गलत बात है, ठीक है। तो आराम से देखो, उसके बाद फीस के लिए जस्ट लाइक कर देना, कमेंट कर देना, फीस खत्म। चलो देखो, फिर फीडबैक दो।
Hello everyone, myself Anand Reddy और हम आज डिस्कस करने वाले हैं अबाउट Primavera software. Okay, we हमने सुना होगा कि Primavera software है, बट एक्चुअली उस सॉफ्टवेयर में होता क्या एक्चुअली, क्यों बड़ी बड़ी कंपनीज Primavera software use करती है, क्यों इतना वो सॉफ्टवेयर डिमांड में है Primavera. Okay, so will start will start the software first. Yes, so we can see now, जब हम सॉफ्टवेयर को ऑन करेंगे तो ऐसा एक पेज ओपन होता है। Here we can see there is option called login name and password. Okay, so हमें तो क्वेश्चन आएगा कि एक्चुअली लॉगिन क्यों चाहिए सॉफ्टवेयर को। If you can see there is there are lot of softwares, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स है जिसमें हम उस सॉफ्टवेयर को डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं, like AutoCAD, Revit, staad.pro, MSP, any any software. But primarily कि हमें लॉगिन क्यों चाहिए, क्यों हमें लॉगिन करना पड़ रहा है। So this is the main difference between the Primavera software and other softwares.
Primavera software में हमें क्या करना है, पूरा प्राइवेसी मेंटेन कर सकते हैं। मतलब जो भी हम डेटा यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं वो डेटा हम कहीं पे लीक होने के चांसेस नहीं, शेयर नहीं हो सकता इजीली डेटा। यही एक मेन रीज़न है कि बड़ी बड़ी जो भी कंपनीज है वो कंपनीज Primavera सॉफ्टवेयर यूज़ करती है, क्योंकि इट्स इम्पोर्टेंट कि जो भी डेटा है कंपनीज का वो लीक नहीं होना चाहिए। So for that reason Primavera software इतना डिमांड में है। अगर आप Primavera सॉफ्टवेयर करेंगे तो एनी प्लानिंग कंपनी और any management consultant will hire you और any MNC company will hire you if you do the Primavera software. Okay, इसका जो मेन पर्पज है same for planning and management है, बट इसके कुछ एक्स्ट्रा जो फीचर्स है ना, उस फीचर से ही सॉफ्टवेयर को कुछ अलग करता है। लाइक एमएसपी तो है प्लानिंग एंड मैनेजमेंट के लिए, पर Primavera में कुछ ऐसा अलग है, सो फॉर that reason उसे एक थोड़ा सा अलग पहचान है Primavera के लिए। So will start from the basics कि पहले डेटाबेस है, यहाँ पे हमें लॉगिन करना है, पासवर्ड करना है, वो पहले खुद का डेटाबेस कैसे क्रिएट करना है, कैसे हमारा खुद का प्रोजेक्ट यहाँ पे क्रिएट करना है, कैसे एक्टिविटीज हमें क्रिएट करनी है, रिलेशंस कैसे फॉर्म करने हैं, कैलेंडर कैसे क्रिएट करना है। Will start from one to one. Okay, so in we can see there is a login name and password. So यहाँ पे कुछ ऑलरेडी डेटाबेस क्रिएट होगा, जस्ट यहाँ पे डेटाबेस पे क्लिक करना है। So we can see uh, there is one database created, एक डेटाबेस है यहाँ पे already created. So we'll start, actually uh, I'll put some password here and try to log in and just uh, I'll click on connect. So we can see यहाँ पे एक वार्निंग आ रहा है, that is invalid user name और password, please try again. अभी जो लॉगिन आईडी पासवर्ड हमने पुट किया है इट्स इनवैलिड, मीन्स अगर वी कैन सी, हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं, अगर आपका एक खुद का लॉगिन आईडी पासवर्ड है तो कोई भी आकर आपका ये डेटाबेस ओपन नहीं कर सकता। हाँ, अगर उसके पास आपका पूरा लॉगिन आईडी पासवर्ड है करेक्ट तो वो डेटाबेस आपका ओपन कर सकता है, बट if not वो आपका डेटाबेस ओपन नहीं कर सकता। जो आपने काम किया है वो आपके पास ही सेव रहेगा, no one can see that work. Okay, तो अब हम क्या करेंगे कि पहले देखेंगे कि पहले डेटाबेस कैसे क्रिएट किया जाता है हमारी खुद की कंपनी के लिए और हमारे पर्सनल प्रोजेक्ट्स के लिए। So just go to the database, कुछ बड़ा काम नहीं है डेटाबेस क्रिएट करना, बस डेटाबेस पे जाना है बस सिंपली। यहाँ पे ऑप्शन है कॉल्ड ऐड करके, ये जो प्रीवियस है ना वो डिलीट करते हैं। Okay, and then just click add करो। ये जो सॉफ्टवेयर ना इट्स ओरेकल प्रोडक्ट, ओरेकल का प्रोडक्ट है सॉफ्टवेयर एक्चुअली। ओके, अभी uh, जो ड्राइवर टाइप है ना उसे क्या करना है हमें, P six pro stand alone SQLite, क्योंकि हम लाइसेंस वर्जन यूज कर रहे हैं सो उसे सिलेक्ट करना है, नेक्स्ट करना है, हमें न्यू डेटाबेस क्रिएट करना है। सो जस्ट यहाँ पे सिंपल क्लिक करो, आगे नेक्स्ट करना है। अभी हमें क्या करना है, Login name and password यहाँ पे सेट करना, मतलब खुद का एक लॉगिन आईडी और पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट करना। So for example my name is Anand, I am putting my name here, okay. और यहाँ पे क्या करना है, पासवर्ड पुट करना है। तो I am putting the password here, okay. आपको समझ में नहीं आएगा क्या पासवर्ड मैंने पुट किया है, ओके। अगर समझ में आ जाए तो आप मेरा डेटाबेस ओपन कर सकते हैं डायरेक्टली। हाँ, अगर लैपटॉप भी मेरा हो तो, ओके। इट्स नॉट अबाउट कि कोई भी अगर लैपटॉप लेंगे वहाँ पर आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड डालेंगे तो सेम डेटाबेस वहाँ पे ओपन होगा, इट्स नॉट. बस आपका वो सेम लैपटॉप होना चाहिए। अगर आपके पास सेम लॉगिन आईडी पासवर्ड है तो आप उसे ओपन कर सकते हैं डायरेक्टली, ओके। सो, uh, हमने पासवर्ड भी न्यू सेट किया, कंफर्म भी किया उसे। So just say next, new password has not match, okay. So just a minute, okay. तो अगेन से नेक्स्ट, ओके। वो पाथ क्या है, पाथ नहीं ले रहा है वो। सो जस्ट सिंपली यहाँ पे क्लिक करो और जो भी जहाँ पे भी सेव करना है ना, एक एक आध पाथ यहाँ पे दे दो उसे। ओके, मैं एफ दे रहा हूँ, सेव करते हो वहाँ पे एंड then से नेक्स्ट। अगर सेम पाथ में हो गया ना प्रीवियस से तो वहाँ पे सेव नहीं होता। सो कुछ अलग पाथ सेलेक्ट करो तो ओपन हो जाएगा डायरेक्टली और फिनिश करो उसे। सो कैन सी ना यहाँ पे डेटाबेस यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। So just go to the login, login पे जाकर जो आपका नाम है यहाँ पे पुट करना है, लॉगिन नेम हमने आनंद पुट किया था, और यहाँ पे क्या करना है, हमें पासवर्ड पुट करना है हमारा। Then say connect and then say again okay, yes. So you can see now यहाँ पे कैसा एक यूजर इंटरफेस ओपन हुआ है। दिखने में थोड़ा कंफ्यूज लगेगा क्योंकि बहुत सारी कमांड से यूजर इंटरफेस बहुत कुछ ज़्यादा बड़ा दिखता है, but it's very easy, trust me. अगर आप थोड़ा सा यूज टू हो जाएगा सॉफ्टवेयर आपके हाथ से तो कहाँ पे भी आप कोई भी कमांड जाकर आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, right. So in left side you can see कुछ ऑप्शंस है यहाँ पे, लाइक एनर्जी एंड कंस्ट्रक्शंस, कुछ प्रोजेक्ट्स दिख रहे हैं हमें by default. So this is the EPS, ये जो पिरामिड का सिंबल है ना, इसे हम कहते हैं ईपीएस, मतलब इंटरप्राइज प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर। मतलब हर एक जो कंपनीज है ना कि इंटरप्राइज होता है, लाइक हम मतलब कौन सी सर्विस हम प्रोवाइड कर रहे हैं, लाइक कंस्ट्रक्शन हो सकता है, एनर्जी सर्विसेज हो सकता है, मैन्युफैक्चरिंग हो सकता है, ऑयल एंड गैस हो सकता है, डेवलपमेंट्स हो सकता है। So this is the main EPS, that is enterprise project structure. और उस ईपीएस में देन नेक्स्ट आते हैं प्रोजेक्ट्स की कौन से कौन से प्रोजेक्ट उसमें हमें क्या करना है, स्टार्ट करना है और क्रिएट करना है। ये तो बाय डिफॉल्ट से सारे, अगर हम इसे स्क्रॉल करेंगे you can see corporate programs भी है, IT के भी प्रोजेक्ट्स है कुछ डायरेक्टली, ओके। बट हमें खुद का एक ईपीएस बनाना है। क्या करना है, we want to create our own EPS, that is enterprise project structure.
कि हम किसमें सर्विस प्रोवाइड करते हैं। फॉर एग्जांपल हमारा डेवलपमेंट्स में है, फॉर एग्जांपल हमारा इंटीरियर का है, फॉर एग्जांपल हमारा लैंड सर्विंग में है। जो भी आपका खुद का जो ईपीएस है उसे क्या करना है, क्रिएट करना है, लाइक जो भी आपकी कंपनी सर्विस प्रोवाइड करती है according to that. So just simply क्या करना है, go to the enterprise. Okay, ये जो स्टार्ट इन इनिशियल है ना, uh, इसे सेटअप करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यही सेटअप नहीं करेंगे तो we can't create the project, we can't create the activities. पहले हमें ईपीएस सेट कर, सेट करना है, ओबीएस सेट करना है, देन प्रोजेक्ट क्रिएट करना है, then we can schedule the activities. So this is the initial stage of the Primavera software. क्योंकि इतना अगर हम करेंगे तो क्या होगा, हमें वो जो डेटा है ना वो क्या होगा, थोड़ा सा प्रॉपर आ जाएगा। We get the clear idea और exact idea about the project. So just go to the enterprise, यहाँ पे ऑप्शन है direct called enterprise product structure, वहाँ पे क्लिक करना है। Okay, so you can see यहाँ पे कुछ बाय डिफॉल्ट ऑलरेडी रेडीमेड ऐड है। ओके राइट, बट हमें खुद का कुछ नया नया क्रिएट करना है। Just say add. Okay, when we when see we add, so यहाँ पे एक आ चुका है option that is new EPS करके, बट वो कहाँ पे ऐड हो चुका है, uh, वो एक सेपरेट आ चुका है यहाँ पे, राइट। तो क्या करना है, वहाँ पे क्लिक करो, उसे तुम रिनेम कर सकते हो। फॉर एग्जांपल हमारा डेवलपमेंट का क्या है ईपीएस, मतलब हमारा हम सर्विस कहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं, दैट इज डेवलपमेंट, हम डेवलपमेंट करते हैं। फॉर एग्जांपल डेवलपर्स हैं हम। ओके, सो उसे शॉर्टकट की देते हैं यहाँ पे डी वी ई ई करके, देन यहाँ पे हम पूरा उसका नाम फिल करेंगे डेवलपमेंट करके, ठीक। देन उसे क्लोज कर दो डायरेक्टली, क्लोज करके जस्ट स्क्रॉल डाउन, ये देखो यहाँ पे डेवलपमेंट करके एक ईपीएस आ चुका है, राइट, खुद का EPS. We created our own EPS that is enterprise product structure. अब इसका जो नेक्स्ट पार्ट होता है वो होता है ओबीएस का। What is mean by OBS? OBS mean object breakdown structure. <coughs> Just a minute. क्या OBS means object breakdown structure, means responsible manager कि कौन सी क्लाइंट और कौन सा कंपनी वो प्रोजेक्ट क्या कर रहा है, हैंडल कर रहा है। हमें वो असाइन करना पड़ता है एक्चुअली, क्योंकि जब हम रिपोर्ट जनरेट करेंगे तो वी हैव टू नो कि कौन सा क्लाइंट इस प्रोजेक्ट को हैंडल किया है। सो ओबीएस के लिए सिंपली अगेन एंटरप्राइज पे जाना है, वहाँ पे ऑप्शन है कॉल्ड ओबीएस करके, उसे ओपन करो। हमें न्यू ऐड करना है, ऐड करो उसे, ओके करो। जो भी आपका ऑर्गेनाइजेशन का काम नाम है, जो भी आपका एग्जांपल अभी एल एन टी का है, एल एन टी करेंगे क्योंकि फॉर एग्जांपल एल एन टी ये प्रोजेक्ट क्या कर रहा है, हैंडल कर रहा है।
Okay, then close करो उसे। ओके, then अब ओबीएस पे क्रिएट हो चुका है। अब इसका जो नेक्स्ट स्टेप है ना वो है प्रोजेक्ट क्रिएट करना। तो प्रोजेक्ट क्रिएट के लिए करने के लिए जस्ट सिंपली क्या करना है, जो ईपीएस हमने क्रिएट किया है उस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके जस्ट ऑप्शन यहाँ पे ऐड करके ऐड पे क्लिक करना है सिंपली। ओके, यहाँ पे सेलेक्ट ईपीएस करके ऑप्शन। अब ईपीएस तो हमारा सेम रहेगा डेवलपमेंट जो हमने क्रिएट किया था हम खुद के लिए। सो जस्ट यहाँ पे क्लिक करो, यहाँ से तुम चेंज भी कर सकते हो उसे directly. Okay, but we want to go with the development जो हमने क्रिएट किया। सो अगेन से नेक्स्ट प्रोजेक्ट नेम है यहाँ पे। अभी अभी फॉर एग्जांपल हम एक कुछ एक बड़ा प्रोजेक्ट हमें क्या करना है, हमें प्लान कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल कुछ नाम डाल दिया हम एल एन डी टावर्स करके समथिंग, देन से नेक्स्ट। अभी यहाँ पे वी कैन सी यहाँ पे क्या है, प्रोजेक्ट प्लान स्टार्ट, मतलब प्रोजेक्ट का स्टार्ट कब हो रहा है। We have to put the plan start. For example first of August हो रहा है, for example second August, tenth of August, जो भी प्लान स्टार्ट है ना उस डेट को बस सेलेक्ट करना है, कुछ ज़्यादा कुछ काम नहीं है। For example from first of August अब प्रोजेक्ट हमें स्टार्ट करना है फ्रॉम द मंडे, जस्ट सेलेक्ट करो। देन नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन है that is must finished by. अब हमें क्या करना है, फिनिश डेट भी क्या करना, सेट करना है। But we can see we can focus on there is a word some word that is must. Must मतलब करना ही करना है, मतलब अगर हम फिनिश डेट यहाँ पे सेट करेंगे तो क्या होगा, उसी के दिन हमें वो प्रोजेक्ट क्या करना है, ख़त्म करना है, ऐसा उसका मीनिंग हो जाएगा। But it's not possible, project delay होता ही है। अगर कोई भी कौन सा भी अगर प्रॉब्लम आता है बीच में तो क्या होगा, एक दो से प्रोजेक्ट, एक दो दिन से क्या होता है प्रोजेक्ट डिले भी हो सकता है। इट्स नॉट प्रेडिक्टेबल. बट हम क्या करते हैं, थोड़ा सा एक आइडिया लगाते हैं, we schedule the project to get the approximate और एक्चुअल तो नहीं कह सकते, बट एटलीस्ट अप्रोक्सीमेट एक ड्यूरेशन हमें क्या होता है मालूम पड़ता है। बट अगर उसे हम मस्ट फिनिश का अगर हम टैग दे देंगे उसी दिन हमें ख़त्म करना है, सो इट्स नॉट पॉसिबल. इट्स अगर हम प्रैक्टिकली थोड़ा सा जाएंगे तो, तो वो इट्स वो पॉसिबल नहीं है। हाँ, यहाँ पर तो हम प्लान करेंगे, बट अगर साइड पे ही तुम्हारा काम थोड़ा स्लो चल रहा है, कोई प्रॉब्लम हो गया बीच में, कोई मशीन बंद पड़ गया, कोई फॉर एग्जांपल कुछ एक्सीडेंट हो गया, तो क्या होगा, काम बंद होगा ना। So we can't deliver on that time जो हमने शेड्यूल किया था। तो यहाँ पे फिनिश डेट सेलेक्ट मत करना है हमें, बस प्लान स्टार्ट क्या करना है, सेट करना है। So again go to the next. अभी नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल मैनेजर, कि रिस्पॉन्सिबल कौन है इसके लिए। तो हमने क्या किया था, एल एंड टी सेलेक्ट किया था, सो क्रिएट किया था OBS, that is object breakdown structure, उसे असाइन करो। देन से नेक्स्ट, यहाँ पे rate type as a standard rate रखना है, then go to the next again and then finish.
Okay, so you can see now L and T towers करके यहाँ पे एक प्रोजेक्ट ओपन हो चुका है। Okay, that's how we can create the project in Primavera software. जो इस साइड का जो व्यू है ना, इसे हम गैंट चार्ट कह सकते हैं और इसे हम कहते हैं बार चार्ट, जिसमें पूरा डे वाइज टास्क कब स्टार्ट हो रहा है, कब एंड हो रहा है, मंथ कौन सा रहेगा वो दिखाएगा। Then below that this is the activity details table जो बॉटम में हमें दिख रहा है, जो भी about project, about activity, about EPS, जो भी ऑल इन्फॉर्मेशन है वो पूरा एक्टिविटी डिटेल्स टेबल पे आ जाता है। अब हमें क्या करना है, एल एंड टी टावर्स में क्या करना है, एक्टिविटी शेड्यूल करना है। तो सिंपली क्या करना है, राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके जस्ट हमें कहना है open the project. Okay, so you can see now when we open the project, यहाँ पे क्या आ चुका है, ऐसा एक ब्लैंक प्रोजेक्ट अब आ चुका है। इससे पहले क्या था, जो भी बाय डिफॉल्ट प्रोजेक्ट थे उसमें एक्टिविटीज ऑलरेडी आ रही थी, बट हमें क्या करना है, न्यू फ्रेश एक प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है एल एन टी टावर्स करके। ओके, तो वो काम कहाँ से स्टार्ट हो जाएगा हमारा, साइट परचेस करने से। साइट परचेस करना है, उसका क्लीनिंग करना है, और देन लेआउट करना है, उसमें एक्सकवेशन करना है, फाउंडेशन करना है, देन कॉलम कास्टिंग हो सकता है, प्लिंथ बीम हो सकता है। Okay, so will go one to one, right. अब हमने प्रोजेक्ट तो क्रिएट किया, बट कैलेंडर कैसे सेट करना है? ऑब्वियसली अगर कंपनी है तो उसका एक वर्क शेड्यूल होगा, राइट। तो कैलेंडर क्रिएट करने के लिए अगेन एंटरप्राइज में जाना है। एंटरप्राइज में ऑप्शन यहाँ पे कैलेंडर्स करके जस्ट उसे ओपन करो। ओपन करने के बाद वी कैन सी यहाँ पे कुछ there are some of types, that is corporate standard full time, then five days work week भी है available, then seven twenty four by seven भी है, सिक्स ट्वेंटी फोर भी है और फाइव टेन भी है। बट हमें for the corporate we use the standard full time calendar, जिसमें by default eight hours of working रहता है और फाइव डेज ऑफ वर्किंग रहेगा और सैटरडे संडे ऑफ रहेगा बाय डिफॉल्ट। और यहाँ पे तीन टाइप्स ऑफ कैलेंडर है, दैट इज ग्लोबल. ग्लोबल मतलब जो हमने यहाँ पे प्रोजेक्ट ओपन किए थे अभी सारे, ओके, वो जो प्रोजेक्ट है ना, उस प्रोजेक्ट के लिए हम ये सारे प्रोजेक्ट्स क्या कैलेंडर सॉरी उसे हम यूज कर सकते हैं। इट इज ग्लोबल, मतलब कौन से भी प्रोजेक्ट को हम ये कैलेंडर यूज कर सकते हैं। Then the second type is that is resources. Resources मतलब जो भी हमारा मैन पावर है, जो भी हमारा लेबर है, उस पर्टिकुलर कुछ लेबर्स के लिए हम क्या करते हैं, कुछ एक स्पेसिफिक टाइम अलग रखते हैं, मतलब for some works, for some reasons. Other than project calendar एक होता है रिसोर्स कैलेंडर, जो एक पर्टिकुलर रिसोर्स को हम क्या करते हैं, आसान करते हैं कि हाँ तो you have to work two hours extra, तो उसके लिए भी कुछ अलग हमें शेड्यूल बनाना पड़ेगा ना। सो फॉर दैट रीजन हमें रिसोर्स कैलेंडर भी यूज करना है। Then the third one is that is project calendar.
प्रोजेक्ट कैलेंडर मीन्स हमारा जो भी करंट प्रोजेक्ट है ना, उसके लिए अगर खुद से और कुछ न्यू कैलेंडर क्रिएट करना है, so we can see that is a project calendar, जो हमारे बस करंट प्रोजेक्ट के ही हम क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। It's not the global. Global मतलब all for all the projects. और अगर सिर्फ करंट प्रोजेक्ट के लिए करना है तो हमें क्या करना है, थर्ड टाइप यूज करना है, दैट इज प्रोजेक्ट करके। अब हमें क्या करना है, न्यू कैलेंडर क्रिएट करना है। ओके, उसमें हम क्या करेंगे, सिक्स डेज ऑफ वर्किंग रखेंगे सैटरडे तक। फॉर एग्जांपल अगर एमएनसी कंपनी है तो सैटरडे संडे ऑफ रहेगा, but will take it as a example कि सैटरडे तक वर्किंग है और बस संडे ऑफ है। सो, वहाँ पे ऐड करना है सिंपली। ऐड करने के बाद वी कैन सी ऐसा डिस्प्ले ओपन हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, कॉपी करना है स्टैंडर्ड का, क्योंकि वही एक स्टैंडर्ड कैलेंडर है जो मोस्टली यूज करते हैं कंपनीज। उसे क्या करना है, बस प्लस सिंबल पे क्लिक करो, राइट। प्लस सिंबल पे जब क्लिक करेंगे तो क्या करना है, यहाँ पे कैलेंडर को क्या करना है, नाम पुट करना है। So will put the name of calendar, that is calendar one. Okay, so we putted the name as a calendar one, right. अब इसे हमें क्या करना है, मॉडिफाई करना है। जब हम इसे मॉडिफाई करेंगे तो यू कैन सी नाउ यहाँ पे देखो सैटरडे संडे पूरा डार्क दिखा रहा है, मतलब by default Saturday Sunday off है और हमारा वर्क वीक जो सेट है वो क्या है, फिफ्थ डेज ऑफ वर्क वीक है, मतलब फ्राइडे तक वर्किंग है पूरा। बट हमें क्या करना है, सैटरडे तक वर्किंग सेट करना है और संडे एक ही दिन ऑफ रखना है। तो उसके लिए क्या करना है, जस्ट सिंपली वर्क वीक पे जाना है, राइट। अभी देखो सैटरडे भी क्या दिखा रहा है, जीरो आवर्स, मतलब from Monday to Friday eight eight hours है, but on Saturday it's a zero. Again make it eight hours और on Saturday again and then say okay. So you can see now अभी सैटरडे भी पूरा एक ग्रे कलर आ चुका है। अगर नेक्स्ट मंथ हम मूव करेंगे अगस्त में, तो अगस्त में भी देखो सैटरडे पूरा वर्किंग आ रहा है, राइट, क्योंकि हमने पूरा जो भी ऑफ था उसे ही पूरा क्या किया हमने चेंज किया है, राइट। देन अगेन क्या करना है, टाइम पीरियड्स पे जाओ। ओके, अभी टाइम पीरियड्स पे क्या करना है, आवर्स पर डे। इससे पहले हम हॉलीडेज कैसे ऐड करना है वो देख लेते हैं। हॉलीडेज मतलब जो भी लाइक इंडिपेंडेंस डे हो सकता है, रिपब्लिक डे हो सकता है, कंपनीज की कुछ हॉलीडेज हो सकती है, दिवाली की हॉलीडेज हो सकती है, क्रिसमस हो सकता है। तो वही सारी छुट्टियाँ जो भी है, जो भी हॉलीडेज है वो वो भी हमें क्या करना है, यहाँ पे ऐड करना है। सो, अभी जो अगस्त है ना, अगस्त में you know कि there is independence day on fifteenth of August, स्वतंत्रता दिवस कहते हैं हम उसे। उस दिन छुट्टी है कंपनी को हमारे। ओके, सो जिस डेट को सिलेक्ट करना है और just simply click on non work, तो उस दिन वो पूरा क्या हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा वो दिन पूरा। मतलब आपके जो भी टास्क आप क्रिएट करेंगे तो फिफ्टींथ ऑफ अगस्त को कौन सा भी टास्क आपका शेड्यूल नहीं हो सकता, क्योंकि उस दिन हमने क्या रखा है, ऑफ रखा है, राइट।
सो ऐसे हम हॉलीडेज भी ऐड कर सकते हैं। Then go to the time periods. So in time periods we can see there is hours per day, right. Hours per day मतलब होल डे में कितना काम कर रहे हैं, इट्स अ स्टैंडर्ड एट आवर्स हर एक इंडस्ट्री का सेट रहता है। देन हावर्स पर वीक, अब हमारा वर्क वीक कितने दिन का सेट है, दैट इज सिक्स डेज के लिए, तो एट सिक्स का कितना होगा, that is forty eight, eight multiply by six करेंगे, just that is forty eight. Then hours per month, hours per month अभी मोस्टली वन मंथ में कितने संडेज आएंगे, फोर आएंगे उस, राइट, उससे ज़्यादा तो नहीं आ सकते, मैक्सिमम कभी आया तो दैट इज फाइव, मतलब ऑन एन एवरेज ट्वेंटी फाइव डेज तो हमें काम करना है वन मंथ में। कितने दिन, ट्वेंटी फाइव दिन। तो ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाय एट करेंगे तो कितना होगा, दैट इज टू हंड्रेड आवर्स, मतलब वन मंथ में एवरेज ट्वेल्व हंड्रेड आवर्स हमें काम करना है। नेक्स्ट है that is hours per year. अब इसमें से हमें माइनस करना पड़ेगा फिर से, एक और वन मंथ में फोर संडेज आएंगे तो ट्वेल्व मंथ के कितना होगा, that is forty eight Sundays. अगर हमने ऐड किया उसमें दिवाली की holidays like Christmas, Independence Day, Republic Day, okay, एक नंबर लेंगे हम, that is total ten holidays है होल ईयर में, अगेन संडेज को पकड़ के, तो कितना हो गया, फिफ्टी एट हो गया। तो थ्री सिक्सटी फाइव माइनस अगर फिफ्टी एट करेंगे तो कितना होगा, दैट इज थ्री जीरो सेवन. तो क्या करना है, three zero seven multiply by eight करना है, तो उसका जो भी हावर्स है ना उसका वैल्यू आएगा टू फोर फाइव एट समथिंग कुछ, तो आई होप सो इतना आता होगा। दैट इज, आप कैलकुलेट कर सकते हैं आप खुद से भी, देन से ओके या। सो नेक्स्ट हमें क्या करना है, टाइम सेट करना है भाई। We don't know the time कि यार टाइमिंग क्या सेट है, टेन टू सेवन है, टेन टू एट है, नाइन टू सिक्स है, ट्वेल्व टू एट हो सकता है। Okay, so just go to the detail work hours per day, यहाँ पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पे है ना थोड़ा सा ध्यान से देख सकते हैं आप, थोड़ा सा ध्यान से देखो समझ में आएगा। यहाँ पे हाफ हाफ आवर का टाइम स्लॉट सेट है, हाफ हाफ आवर का, right. So you can see now अभी यहाँ पे क्या कितना बजा, यहाँ पे आठ आठ हो गया। Okay, then from moving from this point to this point that is eight thirty, you can see eight thirty. Then from moving this point to this point that is nine. अब नौ यहाँ पे बज चुके हैं, देन अगेन यहाँ पे नाइन रहेगा, नाइन थर्टी रहेगा, अगेन यहाँ पे टेन रहेगा। बट हमें क्या करना है, टाइमिंग सेट करना है टेन टू सेवन। कितना, टेन टू सेवन, मतलब अभी जो वर्किंग है ना बिफोर द टेन, उसे सेट करके हम क्या करेंगे, नॉन वर्क करेंगे। ओके, नॉन वर्क किया हमने, राइट। देन अगेन टेन टू क्या करना हमें, द, दस से दो बजे तक क्या करना है, हमें वर्किंग करना है, और दो से तीन बजे तक क्या करना है हमें, लंच ब्रेक करना है वन आवर का कम्प्लीटली, मतलब वहाँ पे काम नहीं हो सकता, जस्ट नॉन वर्क करो, right. Then again from three to four, three to seven sorry, पूरा क्या होगा वर्किंग सेट हो जाएगा। अभी सात कहाँ पे भेजेंगे हमारे, यहाँ पे देखो एटीन मतलब six, six thirty and then seven P M, then उसे कर दो वर्क। ओके, सी नाउ यहाँ पे टाइम सेट हो चुका है। अगेन जाओ वर्क वीक में, यहाँ पे अभी हमें क्या करना है, संडे पूरा नॉन वर्किंग रहेगा तो पूरा यहाँ पे ग्रे रहेगा। अगेन जो रिमेनिंग जो डेज है ना उसका अभी हमें क्या करना है, फिर से यहाँ पे टाइम सेट करना है। मतलब अगेन यहाँ पे क्या होगा, ये नॉन वर्क होगा, again two three lunch break हो, लंच ब्रेक होगा, again three to seven again work होगा वो, देन से उसे ओके करो। यू कैन सी नाउ जब भी हम किसी डेट भी सेट करेंगे तो यहाँ पे वो टाइमिंग सेट हो चुका है। अभी हमारा कैलेंडर हो चुका है सेट। ओके, देन जस्ट उसे ओके करना है। ओके, अभी ये हमारे करंट प्रोजेक्ट के लिए हम उसे यूज कर सकते हैं, right. But if you want to make it this calendar as a global calendar, ताकि हमारे जो भी अदर प्रोजेक्ट है उसे भी हम कैलेंडर असाइन कर सके। जस्ट।